हेलो अब्रीवन आकाज फूट फैक्टरी में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाने जा रहें नए तरीके से गोबी की सबजी इसके लिए मैंने हाफ केजी गोबी लिया इसे मैंने अच्छे से वाश कर लिया है अब मैं इसको गैस पर रखके भूनूंगी इसको चार तरफ से अच्छे से भून लेंगे ये देखिए अच्छा भून चुका है अब इसको दस मिट के लिए ठंडा करेंगे ठंडा करने के बाद हम इसको फोर पीसेस में काट लेंगे अब हम इसको ग्रेट करेंगे ये देखिए हमारा गुबी ग्रेट हो चुका है अब हमें एक कडाई लेंगे कडाई में चार चमच सरसो का तेल डालेंगे तेल गरम होने के बाद हम इसमें एक चमच जीरा एक चमच सौफ दो बारे कटी हुई प्याज एक चमच लेशन अद्रक का पेस्ट दस से बारे कडी पत्ते और स्वाद अनुसा हरी मिर्च डालेंगे और अच्छे से फूल लेंगे अब इसमें दो बारे कटे हुई टामाट डालेंगे एक चमच धनिया पाउडर एक चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच किचन किंग मसाला आदी चमच हल्दी पाउडर और थोड़ी सी का सूरी मेति डालेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे मसाले जले नहीं और अच्छे से पक जाएं मसाला पकने के बाद हम इसमें चार चमच फ्रेश क्रीम डालेंगे आप इसमें फ्रेश धही का भी यूज़ कर सकते हैं आप इसे कंटिनियूस चलाते रहेंगे अब इसमें जो हमने गोबी गरेट किया हुआ इसको डाल देंगे सौधन उसा नमक डालेंगे और अच्छे सारी चीज़ों को मिला देंगे अब इसे दसमें ढखकर लो फ्लेंग पकाएंगे इसे पीच पीच में चेक करते रहेंगे जिससे यह जले नहीं अच्छे से चलाते रहेंगे हमारी सबजी बिलकुल तयार है अब इसे हम सर्व करेंगे देखी कितने अच्छी बनी है खुश्बू भी बहुत अच्छी आ रही है एक बार आप इसे जरूर ट्राइ करें वीडियो कर अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और हमारे चैलर को सब्सक्राइब करना न भूलें थैंक यू